हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook डॉट कॉम पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम फिर से करने जा रहे हैं SSC CPO के जीके पे वार। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी को यहाँ पर भर भर के गुड आफ्टरनून, सब्याची, तन्मय, मोनालिसा, सबको भर भर के गुड आफ्टरनून। और फटाफट से दोस्तों एक बार शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इस क्लास को कर सके आरंभ। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पर मोटिवेशनल कोट की तरफ। और यहाँ का आज का मोटिवेशनल कोट है दोस्तों आपके लिए, जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है, मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, अगर हमने खुद से हार नहीं मानी है तब तक हमारी हार नहीं होगी, भले ही लोग कितना कहते रहे कि भाई ये तो कुछ कर ही नहीं सकता। और दोस्तों खुद में अगर आपने ये सोच लिया है कि हम कर सकते हैं और आपने ठान लिया कि मैं करूंगा, तो डेफिनेटली एक दिन दोस्तों सक्सेस जरूर आपको मिलेगी। सिर्फ आपको रुकना नहीं है। कहते हैं ना दोस्तों, हमें गिरना है और चलना है, दौड़ना है, लेकिन रुकना नहीं है। ठीक है, तो इसी के साथ दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे। फटाफट से सभी लोग एक बार यस टाइप करेंगे दोस्तों, अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस आपके लिए बिल्कुल क्लियर है। और यहाँ पे भाई साहब कुछ पूछ रहे हैं तो फटाफट से सभी लोग बता दीजिए दोस्तों, क्या आप लोग आर you ready? तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे, फिर बढ़ते हैं दोस्तों पहले प्रश्न के लिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर आ गया है यस यस यस। तो दोस्तों बढ़ेंगे हम पहले क्वेश्चन के साथ, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों ये रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया है कि Aurobindo Ghosh was born in Calcutta, now Kolkata on. दोस्तों अरविंदो घोष का जन्म कलकत्ता, अब कोलकाता में डैश को हुआ था। 15 अगस्त 1972, 29 अक्टूबर 1765, 15 अगस्त 1872, 25 सितंबर 1860। जल्दी से बताइए दोस्तों कब यहाँ पे अरविंदो घोष जी का जन्म हुआ था, फटाफट से सभी लोग बताएंगे, जल्दी जल्दी से फटाफट से दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर अभी तक आंसर नहीं आया, लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे कंफ्यूजन में है थोड़ा सा। किम जोंग उन डी के साथ जा रहे हैं, अली कह रहे हैं सर सी होना चाहिए। ओके, मोनालिसा डी के साथ, शिखा सी के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका भाई करेक्ट आंसर होगा 15 अगस्त 1872, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों अरविंदो घोष का जब नाम आता है दोस्तों तो आपको दोस्तों यहाँ पे अनुशीलन समिति, क्या दोस्तों ये किस दोस्तों किसके जुड़े हुए थे, अनुशीलन समिति से दोस्तों इनका नाम जुड़ा हुआ था, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। ठीक है, और दोस्तों ये किससे और जुड़े हुए थे दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों 1900 कब दोस्तों 26 में इन्होंने क्या किया था दोस्तों, अरविंदो आश्रम का भी स्थापना की थी। कौन सी दोस्तों, औरबिंदो आश्रम की। आपसे अगर पूछ ले कि औरबिंदो आश्रम की स्थापना किसने की थी, तो आप बता सकते हैं दोस्तों औरबिंदो घोष ने की थी। कब किया था इन्होंने? 1926 में किया था, ठीक है, 1926 में। इनकी दोस्तों कुछ फेमस किताबें हैं, जैसे कि सावित्री। कौन सी दोस्तों? सावित्री इनकी एक बहुत फेमस किताब है, ठीक है, सावित्री। और दोस्तों द लाइफ डिवाइन, क्या दोस्तों द लाइफ डिवाइन इनकी एक और फेमस पुस्तक है, इनका नाम याद रखेगा, ये आपसे हो सकता है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सभी ने यहाँ पे, हाँ जी। और दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए, इनको दोस्तों बाद में यहाँ पे गिरफ्तार भी किया गया था 1908 के समय में, ठीक है, 1908 के समय में दोस्तों इनको गिरफ्तार किया गया था। क्यों दोस्तों? अलीपुर बॉम्ब केस में। किसमें दोस्तों? अलीपुर बॉम्ब केस में दोस्तों इनको क्या किया गया था? गिरफ्तार करके दोस्तों इन पे कार्रवाई की गई थी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चले तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। यस कैंडी, आपको भी गुड आफ्टरनून। तो चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, the process of blood clotting is called. दोस्तों यहाँ पे रक्त के थक्के जमने की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। क्या उसको हम कोगुलेशन कहते हैं, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहते हैं, हीमोफीलिया कहते हैं, या फिर होमोफोबिया कहते हैं? जल्दी से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। Yes, life divine and Savitri जो थी वो अरविंदो घोष की पुस्तक थी। यहाँ पे आंसर बताएंगे कोगुलेशन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग option number A A A कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा कोगुलेशन, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे option number A correct answer होगा, हीमोफीलिया नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे होगा coagulation. The process of blood clotting is called coagulation. आपसे पूछा जाता है ना दोस्तों कि किसकी कमी हो जाए जिसकी तो फिर ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती, तो दोस्तों विटामिन के की अगर कमी हो जाए, क्या दोस्तों विटामिन के की अगर कमी हो जाए तो ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती। विटामिन के को दोस्तों रासायनिक नाम या फिर दोस्तों केमिकल नेम क्या कहते हैं? पॉलीक्विनिन। क्या कहते हैं दोस्तों? पॉलीक्विनिन कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे देखिए थ्रोम्बो जो होता है, थ्रोम्बो या फिर मैं कहूँ यहाँ पे प्रोथ्रोम्बो, तो दोस्तों उसको एक्टिवेट कौन करता है? तो उसको एक्टिवेट करते हैं प्लेटलेट्स। कौन करते हैं दोस्तों? प्लेटलेट्स करते हैं। जब भी किसी को चोट लग जाती है, वाउंड मतलब खून बहता है, तो दोस्तों वहां पर एक्टिवेट होते हैं थ्रोम्बिन और प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है। हीमोफीलिया में दोस्तों क्या होता है, अगर ये हीमोफीलिया हो गया किसी को तो दोस्तों उसमें ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है, ब्लड जो है वो रुकता नहीं है दोस्तों, वो बहता ही रहता है, ठीक है, ब्लड बहता ही रहता है। और हीमोफीलिया दोस्तों हर साल मनाया जाता है 17 अप्रैल को। कब दोस्तों? 17 अप्रैल को दोस्तों हीमोफीलिया डे मनाया जाता है, ये भी याद रखेगा, ये आपसे पूछा जाता है। देखिए दोस्तों ब्लड के अध्ययन को क्या कहते हैं? हेमेटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हेमेटोलॉजी दोस्तों ब्लड के, रक्त के अध्ययन को कहा जाता है। एक मानव के दोस्तों शरीर में दोस्तों 5 से 6 लीटर दोस्तों क्या होना चाहिए? ब्लड होना चाहिए। कितना दोस्तों? 5 से 6 लीटर दोस्तों यहां पर ब्लड होना चाहिए एक मानव के शरीर में। होमोफोबिया दोस्तों, दोस्तों जो यहां पर किससे, यहां पे दोस्तों जो इंसानों से डरे, ठीक है, फॉर खासकर दोस्तों एलजीबीटी कम्युनिटी से, कई लोग होते हैं ना एलजीबीटी कम्युनिटी से डरते हैं, उनको दोस्तों होमोफोबिया, ठीक है, जो मनुष्य से यहाँ पे दोस्तों डरता हो। चले आगे, बहुत बढ़िया रेखा, मोनालिसा, हरिकेश। अगले सवाल पढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे दोस्तों ये रहा।
दोस्तों dash from Bihar is a GI tagged food item. Bihar से डैश एक जीआई टैग खाद्य पदार्थ है। क्या वो मोआ है, पेठा है, सिलाव खाजा है या सीताभोग है? जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फटाफट से। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे जल्दी जल्दी से। और आंसर करते हुए यहाँ पे खाजा कह रहे हैं Kim Jong Un, okay C option, Tanmay, Shikha, Candy, Ashfaq, बहुत बढ़िया। दोस्तों यहाँ पे सिलाव खाजा जो है दोस्तों ये बिहार से संबंधित है, ठीक है। बिहार से दोस्तों और किसको मिला है, जैसे कि आपने नाम सुना होगा शाही लीची। क्या दोस्तों शाही लीची को भी दोस्तों बिहार से ही जीआई टैग दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों कतरनी राइस, क्या दोस्तों कतरनी राइस को भी दोस्तों दिया गया है, कहाँ पे, बिहार में, ठीक है। जरदालू मैंगो, क्या दोस्तों जरदालू जो आम है उनको भी दोस्तों जीआई टैग दिया गया है, कहाँ पे, बिहार पे, ठीक है। जीआई टैग का दोस्तों फुल फॉर्म, जीआई का फुल फॉर्म क्या है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। क्या दोस्तों ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इसका दोस्तों फुल फॉर्म होता है। दोस्तों कितने साल तक के लिए रहता है ये जीआई टैग, तो दोस्तों ये दस वर्ष के लिए रहता है, फिर इसको रिन्यू कराना होता है। सबसे पहले भारत में दोस्तों किसको मिला था, तो दार्जिलिंग टी को मिला था। किसको दोस्तों, दार्जिलिंग टी को मिला था, ये भी याद रखिएगा। और दोस्तों यहां पर एक चीज और याद रखना है कि दार्जिलिंग टी को कब मिला था, तो दो हज़ार चार पांच में, ठीक है, ये याद रखिएगा दो हज़ार चार पांच में। अभी दोस्तों आपको हाल ही में एक दोस्तों मखाने को दिया गया है जिसका नाम है मिथिला मखाना। क्या दोस्तों मिथिला मखाना को दोस्तों यहाँ पे जीआई टैग दिया गया था। बताइए मिथिला मखाना जो है वो कहाँ से दिया गया है, सभी लोग बताएंगे फटाफट से, इजी सा सवाल है। यस प्रताप बहुत बढ़िया, कैंडी, ध्रुवा, रेखा, शालू, हाँ जी किम जोंग उन बहुत बढ़िया, तन्मय, हाँ जी बिहार से। मिथिला कहाँ पे, बिहार में ना दोस्तों, तो बिहार आंसर हो जाएगा ना, बिहार, तो बहुत बढ़िया, याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पे, अगर दोस्तों स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, फिर बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल दोस्तों, the state of Jharkhand was formed by division of Bihar in the year. दोस्तों झारखंड राज्य का गठन बिहार के विभाजन से वर्ष डैश में हुआ था। दोस्तों 2002, 2001, 2003 और 2000 में। सुलेखा कह रहे हैं सर 2000 होना चाहिए, 2001 किम जोंग उन कह रहे हैं, कैंडी कह रहे हैं सर 2000 होना चाहिए। सबके अलग अलग आंसर क्यों आ रहे हैं दोस्तों? ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग 2000 2000 कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट यहां पे हो जाएगा 2000। झारखंड दोस्तों पंद्रहवां पंद्रहवां सबसे बड़ा राज्य है, fifteenth largest state in India है, ये याद रखिएगा। झारखंड की अगर मैं बात करूं दोस्तों, इसकी कैपिटल क्या है, रांची है। क्या दोस्तों रांची इसकी कैपिटल है, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे ज्यादा जनजाति जो मिलेगी वो कौन सी मिलेगी? संथल मिलेगी। कौन सी दोस्तों? संथल मिलेगी। हालांकि दोस्तों आपको यहाँ पे मुंडा भी देखने को मिलते हैं, क्या दोस्तों? मुंडा ट्राइब्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं झारखंड की बात करूं दोस्तों, झारखंड में कोयला, कोल बहुत पाया जाता है। क्या दोस्तों? कोल बहुत पाया जाता है। और दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले यूरेनियम पाया गया था, ठीक है। यूरेनियम कहाँ पे दोस्तों पाया गया था? जादूगोड़ा में पाया गया था। कहाँ पे दोस्तों? जादूगोड़ा में पाया गया था। देखिए झारखंड किससे किससे लगा हुआ है? तो दोस्तों बिहार से लगा हुआ है, बिहार से तो अलग ही हुआ है, तो बिहार से तो लगा ही रहेगा। साथ में दोस्तों उत्तर प्रदेश से, साथ में पश्चिम बंगाल से, साथ में दोस्तों किससे लगा है ये आप बताएंगे। जल्दी से बताइए दोस्तों और कौन से राज्य से यहाँ पर लगा हुआ है। हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पर मधुस्मिता आ, मामू, ओके भाई कैसे कैसे नाम आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। जल्दी जल्दी से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है बिहार, ठीक है बहुत बढ़िया, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ यहाँ पे बोल रहे हैं सर, छत्तीसगढ़ भी होना चाहिए और उड़ीसा होना चाहिए, ठीक है बिल्कुल दोस्तों। यहाँ पे क्या होगा? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा हो जाएगा, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। ये आपसे सवाल पूछा जाता है। अगले प्रश्न में बढ़े, बहुत जी बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे सभी का आंसर आ गया है। अगले सवाल पढ़ते हैं, ठीक है। चल अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, यहां पर जितने भी मेरे मित्र एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो दोस्तों अब यहां पर बिल्कुल अच्छे से तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके सीजीएल एग्जाम और सीपीओ एग्जाम ज्यादा समय बचा नहीं है। अक्टूबर स्टार्ट हो चुका है, नवंबर दिसंबर में आपके कहीं ना कहीं एग्जाम स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। और दोस्तों एमटीएस का भी ऑलरेडी नोटिफिकेशन आ चुका है, तो इस साल ही सिलेक्शन लेना है और इस पथ पे आपको बहुत सारी मुसीबतें आएंगी क्योंकि दोस्तों बहुत कम समय है, लेकिन उन हर्डल से लड़ना होगा क्योंकि सिलेक्शन इसी साल लेना है। और उस पद को आसान बनाने के लिए testbook लेकर आया है testbook सुपर कोचिंग, जहां पे दोस्तों टॉप इंस्टीट्यूट के फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे होंगे और साथ में दोस्तों आपको प्रैक्टिस करने के लिए 3000 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे और साथ में दोस्तों 200 से भी ज्यादा आपको स्टडी नोट्स। स्टडी नोट्स क्या होता है दोस्तों? पीडीएफ के फॉर्म में आपको नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा, जहां पर आप उससे रिवीजन कर सकते हो अपने लास्ट मिनट में। साथ में दोस्तों आपको गाइड करने के लिए और आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए दोस्तों यहां पर आपके फैकल्टीज जो होंगे, सुपर टीचर्स जो होंगे, वो हमेशा तैयार होंगे, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, मतलब एसएससी के सारे एग्जाम की तैयारी सिर्फ एक कोर्स में। और दोस्तों यहां पर अभी आपको ऑफर भी मिल रहा है, मतलब अगर आप यहां पर लेते हैं इस समय तो आपको 35% का डिस्काउंट मिल जाएगा। उस 35% डिस्काउंट को लेने के लिए सिर्फ आपको Coupon Code यूज करना है G A U R A V M, Gaurav M. जैसे इसको आप यूज करोगे दोस्तों आपको Maximum Discount मिल जाएगा और आप वहां पर दोस्तों क्या कर पाओगे, एनरोल करके आप उसको दोस्तों तैयारी को स्टार्ट कर पाओगे, ठीक है। तो अभी जिन्होंने स्टार्ट नहीं किया है तो स्टार्ट कर दीजिए। तभी मैं कहता हूं चार टेस्ट मॉक का काम मेरा रोज का, ना मुझको कोई रोके ना किसी ने टोका। चले अगले प्रश्न में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, after his release from jail in 1909 Aurobindo Ghosh started two weeklies namely dash and dash. दोस्तों 1909 में जेल से रिहा होने के बाद अरविंदो घोष ने डैश और डैश नाम से दो साप्ताहिकों की शुरुआत की थी, दैनिक जागरण इन हिंदी और मनोरमा इन मलयाली, दैनिक जागरण इन हिंदी और आनंद बाजार पत्रिका इन हिंदी। यहाँ पे Kamyogin in English and Dharma in Bengali, यहाँ पे आनंद बाजार पत्रिका इन हिंदी और मनोरमा इन मलयाली। जल्दी से बताइए, यहाँ पे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों हमने देखा था कि इनको 1908 में क्या किया गया था दोस्तों, इन पे केस चलाया गया था। किस लिए दोस्तों? अलीपुर, कौन से दोस्तों? अलीपुर बॉम्ब केस में। किसमें दोस्तों? अलीपुर बॉम्ब केस में। ठीक है, उसके बाद दोस्तों 1919 में ये, सॉरी 1909 में ये रिहा हुए। ठीक है, और उस समय दोस्तों इन्होंने यहाँ पे दो साप्ताहिक स्टार्ट किए थे, कामयोगीन जो कि अंग्रेजी में था और दोस्तों धर्मा जो कि बंगाली में था। ठीक है, इसको याद रखेंगे। देखिए दोस्तों 1909 में, क्या दोस्तों 1909 में इनको आजाद किया गया था और उसी वर्ष में दोस्तों मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। क्या आया था दोस्तों? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। ये भी आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, भारत का सबसे पहला जो न्यूज़पेपर था दोस्तों वो कौन सा था? बंगाल गैजेट। बंगाल गैजेट दोस्तों भारत का सबसे पहला न्यूज़पेपर, और वो किस लैंग्वेज में था? इंग्लिश लैंग्वेज में था। ठीक है, कब रिलीज किया गया था? 1780 में। किसके द्वारा किया गया था? जेम्स अगस्त हिक्की ने। किसने दोस्तों किया था इसको? जेम्स अगस्त हिक्की ने किया था। ये भी आपसे पूछा जाता है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया, यहाँ पे Khushi, Candy, Shalu, Sulekha, Sita, very good. अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। यहां पर पूछा गया the battle of Plassey was fought dash between Sirajuddaula and the British East India Company. Plassey की लड़ाई सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच डैश में लड़ी गई। 21 जून 1780, 25 मई 1745, 23 जून 1757 और 15 सितंबर 1765। यहाँ पे संतावन कह रहे हैं प्रिंस, सुलेखा कह रहे हैं सर सी ऑप्शन, ममता कह रहे हैं सी ऑप्शन, समृद्धि, प्रशांत, बहुत बढ़िया, अशफाक। यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर होगा 23 जून सत्रह सौ सत्तावन। अब देखिए सवाल ये उठता है दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में ब्रिटिश को लीड किसने किया था? तो दोस्तों आपको पता होगा फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल। क्या दोस्तों फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था दोस्तों? यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव थे। कौन दोस्तों? रॉबर्ट क्लाइव। और रॉबर्ट क्लाइव ने ही दोस्तों यहाँ पर लीड किया था कौन सी युद्ध? सत्रह सौ सत्तावन की बैटल ऑफ पलासी। ठीक है, चलें आगे। चलिए वेरी गुड शैलेंद्र, मनीषा, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा दोस्तों, a high tensile alloy steel called dash was used to construct Howrah bridge. दोस्तों हावड़ा ब्रिज के निर्माण के लिए डैश नामक एक उच्च तन्यता वाले मिश्र धातु इस्पात का उपयोग किया गया था। टिस्काल, टिस्को, टिस्कब्रोन, टिस्कोप और टिस्क्रोम। जल्दी से बताइए दोस्तों किसका किया गया था?
फटाफट से बताएंगे यहाँ पे, ठीक है, ओके। चलिए फटाफट से यहाँ पे बताइए ऑप्शन नंबर फोर, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग कह रहे हैं sir option number four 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 उनका करेक्ट है, वन नहीं है दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option number four. अब देखिए दोस्तों, सवाल ये आता है कि कौन से रिवर पे बनाया गया दोस्तों यहाँ पर, तो दोस्तों ये हावड़ा ब्रिज पे बनाया गया। किस पे दोस्तों? हावड़ा ब्रिज पे बनाया गया है। कौन सी सिटी में दोस्तों? कोलकाता सिटी में है। कहां पे दोस्तों? कोलकाता सिटी में है। कितने दोस्तों ऊपर हाइट अगर आपसे पूछ ली जाएगी तो हाइट कितनी दोस्तों यहाँ पे पंद्रह सौ, क्या दोस्तों पंद्रह सौ फीट है, ठीक है, पंद्रह सौ फीट। कब दोस्तों इसको की गई थी? उन्नीस सौ तिरालीस में। कब दोस्तों? उन्नीस सौ तिरालीस में इसको इनॉग्रेट किया गया था। कब किया गया था इनॉग्रेट? तो दोस्तों इनॉग्रेट किया गया उन्नीस सौ तिरालीस में, ये याद रखिएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहाँ पे सभी का आंसर आ गया है, बढ़ेंगे, वेरी गुड। यहाँ पे Manisha, Prince, Khalid, Tanmay, very good. अगला सवाल दोस्तों, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से शेयर और लाइक करेंगे जल्दी जल्दी से दोस्तों, यहाँ पे फटाफट से लाइक करेंगे सभी लोग। बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न दोस्तों आपके लिए रहा, इल्बर्ट बिल दोस्तों which was introduced by dash is a controversial measure proposed in 1883। Ilbert bill जिसे दोस्तों डैश द्वारा पेश किया गया था, अठारह सौ तिरासी में प्रस्तावित एक विवादास्पद विधेयक है। Lord Curzon, Lord Ripon, Lord Dalhousie और लॉर्ड हास्टिंग। जल्दी से बताइए। यहाँ पे रिपन रिपन कह रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा रिपन, लॉर्ड रिपन। अब देखिए दोस्तों लॉर्ड रिपन को किस नाम से जाना जाता था? Father of local self government. क्या दोस्तों? Father of local self government के नाम से जाने जाते थे। अब देखिए लॉर्ड कर्जन दोस्तों, लॉर्ड कर्जन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि दोस्तों इन्हीं के समय में उन्नीस सौ पांच में दोस्तों क्या हुआ था, यहाँ पे बंगाल विभाजन की बात हुई थी। किसकी दोस्तों? बंगाल पार्टीशन की बात हुई थी। साथ ही में दोस्तों उन्नीस सौ पांच में इस बंगाल विभाजन की वजह से दोस्तों यहाँ पे लोगों में गुस्सा बढ़ गया और यहाँ पे दोस्तों स्टार्ट किया गया स्वदेशी मूवमेंट। तो कई बार आपसे पूछा जाता है कि स्वदेशी जो मूवमेंट था वो कब स्टार्ट हुआ, तो दोस्तों उन्नीस सौ पांच में हुआ। डलहौजी की बात की जाए दोस्तों, इनका कार्यकाल आठ सौ अठारह सौ अड़तालीस से लेके अठारह सौ छप्पन तक था और इंपॉर्टेंट था। क्यों? क्योंकि इनके समय में दोस्तों डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आया था। क्या आया था दोस्तों? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आया था। कब आया था दोस्तों? अठारह सौ अड़तालीस में। इन्हीं के समय में दोस्तों रेल की शुरुआत की गई थी अठारह सौ तिरपन में। कब दोस्तों? अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। इन्हीं के समय में दोस्तों यहाँ पर विधवा पुनर्विवाह, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में विडो रिमैरिज, क्या दोस्तों विडो रिमैरिज अठारह सौ छप्पन आया था, ये भी याद रखेगा। इन्हीं के समय में दोस्तों टेलीग्राफ स्टार्ट हुआ था, ठीक है, पोस्टल यहाँ पे स्टार्ट हुए थे, ये भी याद रखना है। लॉर्ड हास्टिंग की अगर हम बात करें, वॉरेन हास्टिंग, तो दोस्तों ये क्या थे? First governor general of Bengal थे। क्या दोस्तों? फटाफट से बताएंगे सभी लोग यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे। जल्दी से बताइए।
हाँ जी, यहाँ पे नौरीन, मधुस्मिता, हरिष्का, अनन्या, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़े, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों name the Nobel laureate who helped crack the genetic code. दोस्तों उस नोबेल पुरस्कार विजेता का नाम बताइए जिसने अनुवांशिक कोड को क्रैक करने में मदद की। वेंकटरमन रामाकृष्णन, या फिर दोस्तों अब्दुल सलाम, या फिर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, या फिर हरगोविंद खुराना। यहाँ पे करेक्ट आंसर डी कह रहे हैं मनीषा, तन्मय कह रहे हैं सर फोर, अंजनी फोर के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों कि यहाँ पे फोर करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं? ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग फोर फोर कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? फोर ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब सवाल उठता है दोस्तों कि इनको किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो दोस्तों इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। कब दोस्तों? 1968 में दिया गया था। अब सवाल उठता है किस फील्ड में दिया गया था? तो दोस्तों इनको फिजियोलॉजी फील्ड में दिया गया था। किसमें दोस्तों? फिजियोलॉजी फील्ड में दिया गया था, ये भी याद रखिएगा। अब नोबेल पुरस्कार अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो ये नोबेल पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत हुई थी 1901 में, ठीक है। किसके नाम पर है ये दोस्तों नोबेल पुरस्कार? तो दोस्तों साइंटिस्ट अल्फ्रेड नोबेल पे। किस पे दोस्तों? अल्फ्रेड नोबेल, जिन्होंने दोस्तों किसके खोज की थी? डायनामाइट की की थी। किसकी दोस्तों? डायनामाइट की की थी, ये याद रखिएगा। दोस्तों नोबेल पुरस्कार कौन से देश में दिया जाता है? नॉर्वे प्लस स्वीडन, ये याद रखिएगा। मैंने आपको बताया था नॉर्वे की कैपिटल क्या है दोस्तों? नॉर्वे की कैपिटल है ओस्लो, और स्वीडन की कैपिटल क्या है दोस्तों? स्टॉकहोम। क्या दोस्तों? स्टॉकहोम है, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों भारत में सबसे पहले दोस्तों किसको दिया गया? सबसे पहले दोस्तों जो व्यक्ति थे वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी। कौन दोस्तों? रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, जिनको 1913 में दिया गया था। फिर उसके बाद दोस्तों फिजिक्स में सबसे पहले भारत में किसको दिया गया? भारत में फिजिक्स में बात करें सीवी रमन जी को दिया गया था, ठीक है, 1930 में। कब दोस्तों? 1930 में दिया गया था, ठीक है। अगर हम बात करें इकोनॉमिक्स में किसको दिया गया था दोस्तों? अमर्त्य सेन जी को। किसको दोस्तों? अमर्त्य सेन जी को दिया गया था इकोनॉमिक्स में 1998 में। और दोस्तों यहां पर कैलाश सत्यार्थी जी को पीस प्राइज मिला था। कैलाश सत्यार्थी जी को कब मिला था दोस्तों? कैलाश सत्यार्थी जी को 2014 में। ये दोस्तों सवाल पूछे जाते हैं, इनको याद रखना है, ठीक है। अगले सवाल पे बढ़े। नेहा, प्रिंस, शिखा, प्रशांत, प्रियांशु, मनीषा, अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, लेकिन दोस्तों स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर उसके बाद हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। जल्दी जल्दी से कर लेंगे। चलिए ले लिया होगा आपने स्क्रीनशॉट, बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न दोस्तों आपके लिए रहा, dash is a commonly used medicine that can help treat pain and reduce high body temperature. Dash एक आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाली दवा है जो दोस्तों दर्द का इलाज करने और शरीर के उच्च तापमान को कम करने में मदद करती है। डेक्स्ट्रोथेम्फोन, बिस्मथ, पैरासीटामोल और ग्वेफेनेसिन। जल्दी से बताइए।
यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे कह रहे हैं सर पैरासीटामोल होना चाहिए। पैरासीटामोल ये तो दोस्तों डेली यूज लाइफ की बात हो गई, राइट, आप आसानी से आंसर कर पाओगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे पैरासीटामोल। अच्छा दोस्तों यहाँ पे दोस्तों हम लोग इसको क्या क्या कहते हैं, एंटीपायरेटिक कहते हैं क्या दोस्तों? एंटीपायरेटिक कहते हैं क्या, जल्दी से बताइए, ठीक है। एक होता है दोस्तों आंट एसिड, क्या होता है दोस्तों? आंट एसिड। आंट एसिड हम कब लेते हैं? जब हमें दोस्तों डाइजेशन प्रॉब्लम होती है। क्या होती है दोस्तों? डाइजेशन या फिर एसिडिटी बढ़ती, तब हम लेते हैं आंट एसिड, ठीक है। एक होती है एंटीबायोटिक, क्या होती है दोस्तों? एंटीबायोटिक होती है दोस्तों, ठीक है, जिससे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रोथ ना हो पाए, चोट वोट लगती, तब हम लगाते हैं एंटीबायोटिक, ठीक है। आगे बढ़े, यस वेरी गुड, यहाँ पे शिखा, ममुनी, मधुस्मिता, हरिकेश, नेहा, मनीष, वेरी गुड। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, dash is the most abundant molecule in the cell accounting for 70% और मोर टोटल सेल मास। दोस्तों डैश कोशिकाओं में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला अणु होता है जो कुल कोशिका द्रव्यमान का 70% या फिर अधिक होता है। लिपिड, प्रोटीन, वाटर या फिर न्यूक्लिक एसिड। यहां पे मनीषा कह रहे हैं सर सी, खुशी भी सी के साथ, मनीष, वाटर, साहिल, प्रशांत, विकी, बहुत बढ़िया। दोस्तों जितने लोग वाटर कह रहे हैं ना उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों 70% जो दोस्तों सेल का मास होता है वो वाटर का होता है, ठीक है, 70% या उससे ज्यादा। अब बात आती है दोस्तों सेल, सेल की खोज किसने की? तो दोस्तों ये की गई थी रॉबर्ट हुक के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? रॉबर्ट हुक के द्वारा। किस वर्ष में की गई थी ये सवाल पूछा जाता है, 1665 में। और दोस्तों अगर हम बात करें फादर ऑफ सेल किसे कहा जाता है या फादर ऑफ साइटोलॉजी किसे कहते हैं, तो दोस्तों फादर ऑफ सेल अगर आपसे पूछ लिया जाए तो दोस्तों रॉबर्ट हुक का ही नाम देना है। दोस्तों सेल के अध्ययन को, स्टडी को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? साइटोलॉजी। सेल के अंदर दोस्तों न्यूक्लियस होता है, ठीक है। न्यूक्लियस दोस्तों ये किसने खोजा था? तो दोस्तों ये रॉबर्ट ब्राउन ने खोजा था। किसने दोस्तों? रॉबर्ट ब्राउन ने खोजा था, ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों एक सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि बताइए प्लांट और एनिमल सेल में अगर डिफरेंस क्रिएट करना है तो क्या दोस्तों मिलेगा? तो दोस्तों आपको याद रखना है सेल वॉल जो है दोस्तों ये सिर्फ आपको प्लांट में देखने को मिलता है, एनिमल और ह्यूमन सेल में आपको देखने को नहीं मिलता है। ये सवाल आपसे बार बार पूछा गया है। अच्छा दोस्तों प्लांट सेल में दोस्तों क्या पाया जाता है? सेलुलोज। क्या दोस्तों सेलुलोज किसमें पाया जाता है? प्लांट में, ठीक है। अब दोस्तों प्लांट के साथ सेलुलोज के साथ साथ पैक्टिन भी, इसमें पैक्टिन भी होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। दूसरी चीज दोस्तों आपसे पूछा जाता है जो फंगी होते हैं उनके सेल में दोस्तों ऊपर एक लेयर होती है जिसको हम क्या कहते हैं? चिटिन। क्या कहते हैं दोस्तों? चिटिन। ये भी आपसे सवाल पूछा जा चुका है एसएससी में, ठीक है। बढ़े अगले सवाल पे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया सभी लोग यहाँ पर, रेखा, ममता। चलिए अगले प्रश्न में बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले सभी लोग दोस्तों यहाँ पर हम 130 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक सिर्फ 58, ऐसा क्यों? फटाफट इसको भी लाइक करते हैं और शेयर करते हैं। अगले सवाल पे दोस्तों, dash is India's oldest research reactor. Dash Bharat का सबसे पुराना अनुसंधान रिएक्टर है। आ, कामिनी, सिरकस, ध्रुव या फिर अप्सरा? फटाफट से बताएंगे। हाँ जी, पिछले का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहां पर बताइए दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा। नेहा कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे डी ऑप्शन होगा या नहीं?
तो दोस्तों जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं अप्सरा, अप्सरा, उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? अप्सरा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों सवाल आता है यहाँ पर कि अप्सरा जो है ये है कहाँ पर? तो दोस्तों ये मुंबई में, कहाँ पर दोस्तों? मुंबई में है, ये याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों नीचे के तीन जितने भी सिरकस की अगर बात लो, ध्रुवा की बात कर लो, और ध्रुवा दोस्तों लार्जेस्ट रिएक्टर है। अगर आपसे पूछ लेना सबसे बड़ा रिएक्टर कौन सा है, लार्जेस्ट रिएक्टर, तो दोस्तों या आप नाम बता सकते हैं ध्रुवा, ठीक है, ध्रुवा जो कि वो भी बॉम्बे में है, ठीक है। कामिनी दोस्तों, कामिनी दोस्तों अगर आपसे पूछ लेगा कि कौन से दोस्तों राज्य में है, तो दोस्तों ये तमिलनाडु में, कहाँ पे? तमिलनाडु में है, ये याद रखिएगा। दोस्तों अगर हम बात करें भारत का सबसे पहला न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा था, तो दोस्तों न्यूक्लियर पावर प्लांट की अगर हम बात करें, कौन से दोस्तों न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट, तो दोस्तों वो था तारापुर। कौन सा दोस्तों? तारापुर, वो भी कहां पर दोस्तों? महाराष्ट्र, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलें आगे, बहुत बढ़िया ममुनी, शैलेंद्र, साई, मनीषा, प्रिंस, बहुत बढ़िया। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, दोस्तों यहाँ पर पूछा Paryushan is an important festival for dash community. दोस्तों पर्युषण एक समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण त्योहार है, किसका है? बुद्धिस्ट का है, जीव का है, जैन का है, या फिर जोरेस्ट्रियन का है? जल्दी से बताइए दोस्तों किसका है। यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? हाँ जी बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे सी सी कह रहे हैं ना दोस्तों, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम बात करें जैन तो करेक्ट आंसर हो गया। जीव का दोस्तों एक यहाँ पे न्यू ईयर होता है जिसको हम कहते हैं रोश हनहा। क्या दोस्तों? रोश हनहा कहते हैं, ये याद रखिएगा। बुद्धिस्ट का तो दोस्तों बुद्धिस्ट डे ही कहा जाता है, न्यू ईयर को क्या कहते हैं लोग? बुद्धिस्ट डे ही कहते हैं, या फिर दोस्तों इसको वैशाखी के नाम पर भी लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों जोरेस्ट्रियन, जो जोरेस्ट्रियन होते हैं दोस्तों वो किस नाम से करते हैं यहाँ पे? नवरोज। किस नाम से दोस्तों? नवरोज नाम से सेलिब्रेट करते हैं किसको? न्यू न्यू ईयर को, ये याद रखेगा। अब सवाल उठता है दोस्तों जैन, जैनिज्म की अगर हम बात करें, जैनिज्म में दोस्तों कितने तीर्थंकर थे? तो चौबीस तीर्थंकर थे इसके, लेकिन पहले तीर्थंकर कौन थे? ऋषभ देव थे। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ऋषभ देव थे, ठीक है। दूसरे कौन थे दोस्तों? सेकंड, सेकंड अजीतनाथ। क्या दोस्तों? अजीत, अजीतनाथ थे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया था इस बार फोर्थ, फोर्थ कौन थे? अभिनंदनाथ। कौन दोस्तों? अभिनंदनाथ थे। ये आपसे दोस्तों पूछा गया था इस साल एसएससी के 2022 के पेपर में। फिर दोस्तों तेईसवें कौन थे? तेईसवें दोस्तों आपको याद रखना है पार्श्वनाथ। कौन थे दोस्तों? पार्श्वनाथ थे। और दोस्तों चौबीसवें कौन थे? चौबीसवें थे यहाँ पे महावीर जी। और दोस्तों महावीर जी का असली नाम क्या था? तो दोस्तों वर्धमान। क्या दोस्तों? वर्धमान, ये याद रखिएगा। और एकमात्र महिला दोस्तों इसमें थी, उन्नीसवें नंबर पे थी वो मल्लीनाथ। क्या दोस्तों? मल्लीनाथ थी, जो कि एक तीर्थंकर थी, सिर्फ एकमात्र महिला, एक्सेप्शन है दोस्तों, पूछा जा सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यस नौरीन, रेखा, प्रि, प्रियांशु, मधुस्मिता, ममुनी, बहुत बढ़िया। अगले सवाल पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों। दोस्तों Kumbh Mela take place every third year at one of four places by rotation, which of the following is not one of these places. Kumbh का मेला दोस्तों हर तीसरे वर्ष पर स्थानों में से एक में बारी बारी होता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थान नहीं है? उज्जैन, हरिद्वार, पुणे, इलाहाबाद। जल्दी से बताइए। यहां पर कह रहे हैं sir C option Pune Pune Pune. तो दोस्तों ऑब्वियस सी बात है पुणे में दोस्तों कुंभ मेला नहीं सेलिब्रेट होता, राइट। दोस्तों कहां कहां सेलिब्रेट होता है? तो दोस्तों वो होता है एक तो प्रयागराज, जिसका दोस्तों इलाहाबाद का नाम बदल दिया गया है प्रयागराज, तो प्रयागराज में होता है। दूसरा उज्जैन में, ठीक है, कहां पे दोस्तों? उज्जैन में। तीसरा नासिक में, ठीक है, और चौथा दोस्तों अगर हम बात करें तो हरिद्वार में। अब दोस्तों आपको ये पता है कि हम कुंभ मेले में क्या होता है, नदियों में स्नान किया जाता है, तो ये दोस्तों कहीं ना कहीं किसी ना किसी नदी के किनारे होंगी। जैसे प्रयागराज कौन सी नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे है, तो गंगा नदी में दोस्तों लोग स्नान करते हैं। उज्जैन दोस्तों शिप्रा नदी के किनारे है, तो शिप्रा नदी में लोग स्नान करते हैं, ठीक है। नासिक दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे है, गोदावरी, तो गोदावरी में स्नान करते हैं। और दोस्तों हरिद्वार जो है ये गंगा नदी के किनारे है, तो गंगा में स्नान करते हैं। और दोस्तों 12 साल के बाद यहाँ पे लगता है महाकुंभ, हर 12 साल के बाद महाकुंभ लगता है, और 4 साल पे दोस्तों तो जो कुंभ होता है वो तो लगता ही है, है ना। चले आगे बढ़े। और दोस्तों इसको यूनेस्को का इंटेंजिबल दर्जा भी दिया गया। किसका दोस्तों? यूनेस्को का इंटेंजिबल दर्जा भी दिया गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, marginal cost is directly proportional to its dash. दोस्तों यहां पर सीमांत लागत इसके डैश के समानुपाती है। Fixed cost, fixed and variable cost, variable cost, neither fixed nor variable cost. जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ, यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में, बहुत बढ़िया, 1948 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। यहाँ पे बताएंगे दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी जल्दी से। Variable cost, okay, variable variable जा रहे हैं दोस्तों सभी लोग, तो दोस्तों जितने लोग वेरिएबल कह रहे हैं उनका सही होगा, ठीक है। डी ऑप्शन नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे डी नहीं है, वेरिएबल कॉस्ट करेक्ट आंसर है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, the dash is Kerala has its own elephant sanctuary. दोस्तों केरल में डैश का अपना हाथी अभ्यारण्य है, किसका दोस्तों? सबरीमाला श्री अयप्पा टेम्पल, गुरु वायु वायूर टेम्पल, श्री पद्म पद्मस्वामी टेम्पल, और यहाँ पे दोस्तों छोटा निकारा देवी टेम्पल। कहां पर दोस्तों खुद का एक एलिफेंट सेंचुरी है दोस्तों, किसका है सभी लोग फटाफट से बताएंगे, ठीक है। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं, लेकिन अभिषेक का करेक्ट आंसर है, अभिषेक का करेक्ट आंसर है। मनीषा डाउट मत करिए, आपका बिल्कुल सही आंसर है। और किसका है? और किसी का नहीं है, सब सबरीमाला मंदिर के साथ जा रहे हैं कि क्योंकि वो फेमस है, राइट। लेकिन दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर है गुरुवयूर टेम्पल, ठीक है। और दोस्तों ये कौन से भगवान का है? गुरु वयूर का ही दोस्तों ये मंदिर है। और दोस्तों ये कहाँ पर है? केरला में है। अब केरला की अगर मैं बात करूं दोस्तों, केरला की कैपिटल क्या है? थिरुवनंतपुरम है। क्या दोस्तों? थिरुवनंतपुरम है, ये याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूं आपको कुछ नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे, जैसे दोस्तों एराविकुलम, क्या दोस्तों एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान, और दोस्तों यहाँ पे पेरियार नेशनल पार्क बहुत फेमस है दोस्तों। मंदिर अगर हम बात करें दोस्तों सबरीमाला बहुत फेमस है, सबरीमाला मंदिर। यहाँ पे दोस्तों कौन से भगवान की पूजा होती है? अयप्पा भगवान की पूजा की जाती है। दोस्तों अगर केरला में सबसे ज्यादा दोस्तों क्या है यहाँ पर लिटरेसी रेट है 2011 की जनगणना के अनुसार मोर देन 90% यहाँ पर दोस्तों लिटरेसी रेट है। कितना दोस्तों? मोर देन 90%, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों डेंसिटी ऑफ एयरपोर्ट जो है दोस्तों, डेंसिटी ऑफ एयरपोर्ट सबसे ज्यादा है, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट आपको 5 देखने को मिलते हैं। आपको दोस्तों केरला में ही एक दोस्तों क्या मिलेगी, घाटी मिलेगी जिसका नाम है साइलेंट वैली। क्या दोस्तों? साइलेंट वैली है। यहाँ के दोस्तों कुछ फेमस नृत्य हैं, जैसे कि मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य है यहाँ का, ठीक है। और क्या है दोस्तों? कथकली यहीं का शास्त्रीय नृत्य है। और क्या है दोस्तों? लोक नृत्य कुछ फेमस है, जैसे कि छकियार कुट्ठू। क्या दोस्तों? छकियार कुट्ठू जो है दोस्तों इसका लोक नृत्य है, ठीक है, कुट्ठू। और दोस्तों कौन सा है? उत्तम थुल्लल। कौन सा दोस्तों? उत्तम थुल्लल। तो दोस्तों ये सब याद रखिएगा, ये आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़े अगले सवाल पे। अच्छा दोस्तों एलिफेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब आ गया था दोस्तों? एलिफेंट को बचाने के लिए, तो दोस्तों वो आया था एलिफेंट के लिए उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइनटी टू, ठीक है, नाइनटीन नाइनटी टू में। वेरी गुड मधुस्मिता, समीर, रेखा। आगे बढ़ेंगे दोस्तों फटाफट से, और जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, the innovative concept of using sunshine to keep house warm in freezing winter is called. दोस्तों यहाँ पर सर्दियों में घरों को गर्म रखने के लिए धूप का उपयोग करने की अभिनव अवधारणा को डैश कहा जाता है। Latent solar heating, conductive solar heating, radiation solar heating या फिर दोस्तों पैसिव सोलर हीटिंग। जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर। हाँ जी, यहाँ पे फटाफट से बताएंगे दोस्तों क्या कहते हैं। पैसिव, ओके, अंजनी का करेक्ट आंसर है, अभिषेक का करेक्ट है, कुश्तो का करेक्ट है, मनीष बहुत बढ़िया, नेहा वेरी गुड। दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर फोर करें उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर है, पैसिव सोलर के हीटिंग होगा। अच्छा दोस्तों हीट कितने मोड से कंडक्ट होती है? मोड अगर आपसे पूछ लेगा तो दोस्तों तीन मोड होते हैं, ठीक है। कौन कौन सा दोस्तों? एक तो होता है कंडक्शन, क्या होता है दोस्तों? कंडक्शन होता है। दूसरा क्या होता है? कन्वेक्शन, क्या दोस्तों? कन्वेक्शन, ठीक है। और तीसरा क्या होता है? रेडिएशन। मैंने आपको बताया था दोस्तों यहां पर आपको कंडक्शन और कन्वेक्शन में मीडियम की जरूरत पड़ती है। किसकी दोस्तों? मीडियम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। कंडक्शन में क्या होता है? मॉलिक्यूल्स अपनी जगह में या पार्टिकल्स अपनी जगह पे वाइब्रेट होते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे हीट पार्टिसिपेट करना है ट्रांसफर, तो मैं अपनी जगह पे वाइब्रेट कर रहा हूँ, राइट, मूव नहीं कर रहा हूं। अब कन्वेक्शन में क्या होगा? मैं मूव करूंगा और सामने वाले पार्टिकल को हीट पास करके आऊंगा, फिर then जाऊंगा अदर पार्टिकल को हीट दूंगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा difference between conduction and convection. आगे बढ़े अगले सवाल पे।
वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है Maharani Gayatri Devi was a member of the dash. दोस्तों महारानी गायत्री देवी डैश की सदस्य थी। किसकी सदस्य थी? स्वतंत्रता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाज पार्टी या फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी। जल्दी से बताइए दोस्तों किसकी थी यहाँ पर महारानी जी। फटाफट से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। स्वतंत्रता पार्टी, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग स्वतंत्रता पार्टी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? स्वतंत्रता पार्टी हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें स्वतंत्रता पार्टी को फाउंड किस वर्ष में किया गया था ये पूछा जाता है, तो बताइएगा उन्नीस सौ उनसठ में, 1959 में। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी को कब किया गया था? 1980 में। ठीक है, 1980 में। बहुजन समाज पार्टी को दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में, और इंडियन नेशनल कांग्रेस को 1885 में। ये तो आपको पता है डफरिन के समय में ए ओ हुमे ने किया था। ठीक है, चलें आगे। बहुत बढ़िया रेखा, मनीष, प्रिंस। अगले सवाल पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, brass is an alloy of. दोस्तों यहाँ पर पीतल एक मिश्र धातु है। किसका धातु है भाई? जिंक और आयरन का, लेड एंड कॉपर का, आयरन एंड लेड का, और कॉपर और जिंक का। जल्दी से बताइए दोस्तों किसका अयस्क है। सभी लोग फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर फोर के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग ऑप्शन नंबर फोर फोर कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। कॉपर एंड जिंक ब्रास की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है दोस्तों? कॉपर और जिंक जो है ब्रास हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको दोस्तों कॉपर और टिन कह देता दोस्तों, क्या कॉपर और टिन कह देता, तब हमारा आंसर क्या हो जाता है यहाँ पे दोस्तों? तब ब्रॉन्ज हो जाता। क्या हो जाता दोस्तों? ब्रॉन्ज हो जाता। ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों कुछ के अलॉय पूछे जाते हैं, जैसे कि आपसे आयरन का अलॉय पूछ लिया जाएगा। ठीक है, क्या है दोस्तों? हेमाटाइट। क्या दोस्तों हेमाटाइट है। और दूसरा कौन सा है? मैग्नेटाइट। क्या दोस्तों मैग्नेटाइट है। ठीक है, और दोस्तों आपसे सीडेराइट, क्या दोस्तों सीडेराइट है। ठीक है, एल्यूमिनियम का क्या है दोस्तों? एल्यूमिनियम का बॉक्साइट। क्या दोस्तों एल्यूमिनियम का बॉक्साइट है, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, कॉपर का क्या है दोस्तों? कॉपर का अयस्क क्यूपराइट। क्या है दोस्तों? क्यूपराइट है। ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है, अगर आपसे पूछे देगा दोस्तों लेड का क्या है? लेड का गैलेना है। क्या दोस्तों गैलेना है। ठीक है, मरकरी का क्या है दोस्तों? मरकरी का, मरकरी का सीनेबार। क्या दोस्तों सीनेबार नोट डाउन कर लीजिएगा दोस्तों, सीनेबार है। ठीक है, फिर आपसे दोस्तों यहाँ पे पूछेंगे मैग्नीज का, किसका दोस्तों? मैग्नीज का पूछेंगे तो दोस्तों याद रखिएगा मैग्नाइट। क्या दोस्तों मैग्नाइट। ठीक है, मैग्नाइट। और दोस्तों ये देखिए मैग्नेटाइट है, ये मैग्नाइट है। और मैग्नीशियम देखिए मैंगनीज है। ठीक है, और अगर आपसे मैग्नीशियम पूछ लेंगे, ठीक है मैग्नीशियम, तो मैग्नेसाइट। क्या दोस्तों मैग्नेसाइट। ये हो गया मैग्नेसाइट, ये हो गया मैग्नाइट और ये मैग्नेटाइट। कंफ्यूज नहीं होना है। नो, यहाँ पे दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलें आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे दोस्तों हम लोग 175 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक सिर्फ 90। फटाफट से इसको लेके चलते हैं 200 की तरफ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे दोस्तों ये रहा। दोस्तों human body creates vitamin dash from sunlight. मानव शरीर सूर्य के प्रकाश से डैश विटामिन बनाता है। डी, बी वन, सी और ए। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा बनाता है।
नहीं नहीं 11 पीएम का टाइम बिल्कुल सही है। आपकी जो क्लास होगी दोस्तों आपको मैं बता देता हूं, एक तो अभी चल रही है आफ्टरनून में होती है, ठीक है, आफ्टरनून में दो से तीन बजे, ठीक है। एक दोस्तों होती है इवनिंग में क्लास, इवनिंग में कब होती है दोस्तों? पांच से छह बजे, ठीक है। और दोस्तों एक नाइट में क्लास होती है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग करते हैं रात को ग्यारह से बारह बजे। देखिए आफ्टरनून में हम लोग करते हैं SSC CPO, ठीक है, SSC CPO. इवनिंग में करते हैं दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल, और रात को दोस्तों करते हैं current affair plus static GK, ठीक है, इसमें आप जुड़ सकते हैं। ये तीन क्लासेस होती हैं। विटामिन डी, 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 तो दोस्तों जितने लोग विटामिन डी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है दोस्तों? कैल्सीफेरॉल है। क्या दोस्तों? कैल्सीफेरॉल है। और इसकी कमी हो जाए तो दोस्तों रिकेट्स होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। क्या रिकेट्स, ऑस्टोमलेशिया, क्या दोस्तों ऑस्टोमलेशिया, और क्या होता है दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस होते हैं, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है। देखिए दोस्तों यहां पर हमने विटामिन के लिए ट्रिक पढ़ी थी, फिर से देख लेते हैं। सिंपल सा A B C D E K vitamin दोस्तों ये है। इसके लिए दोस्तों रासायनिक नाम रटना पड़ेगा, तो रटा सीटीपी, क्या दोस्तों रटा सीटीपी, आपने क्या रटा सीटीपी, तो रटा सीटीपी इसकी ट्रिक है। ए के नीचे आर आ रहा है तो मतलब ए का मतलब है, ए को कहा जाता है रेटिनॉल, ठीक है। बी के नीचे टी आ रहा है तो टी से थाइमिन, क्या दोस्तों थाइमिन, ठीक है। सी के नीचे ए आ रहा है मतलब एस्कॉर्बिक, क्या दोस्तों एस्कॉर्बिक, ठीक है। डी के नीचे क्या आ रहा है, सी आ रहा है तो कैल्सीफेरॉल, जो कि हमने अभी यहाँ पे प्रश्न में लिखा है। ई के नीचे टी आ रहा है तो इसका मतलब टोकोफेरॉल, क्या दोस्तों टोकोफेरॉल। और के के नीचे पी आ रहा है तो पॉलीक्विनिन, ठीक है। ये इसके दोस्तों रासायनिक नाम हो गए, ये आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों बी और सी जो है विटामिन, ये दोस्तों वाटर सॉल्यूबल है। कैसा दोस्तों? पानी में घुलनशील है, वाटर सॉल्यूबल है। और दोस्तों बाकी जो बचे विटामिन है के ई डी ए, कीड़ा, कीड़ा किसमें सॉल्यूबल है दोस्तों? यह है फैट सॉल्यूबल। क्या दोस्तों? फैट में सॉल्यूबल है। दोस्तों विटामिन की खोज किसने की थी? तो सी फंक ने की थी। किसने दोस्तों? सी फंक ने की थी, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे ममता, नेहा, रेखा, साई, प्रिंस, ममुनी। चलिए अगले सवाल बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The Jallianwala Bagh massacre, also known as the Amritsar massacre, took place on dash in Jallianwala Bagh, Punjab. दोस्तों यहाँ पर जलियांवाला बाग हत्याकांड, जिसे अमृतसर नरसंहार के रूप में भी जाना जाता है, पंजाब के जलियांवाला बाग में डैश में को हुआ था। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, सत्रह मार्च उन्नीस सौ नौ, चार मई उन्नीस सौ उनतीस और दोस्तों यहाँ पे तेरह अगस्त अठारह सौ सड़सठ। बहुत सिंपल सा सवाल है, फटाफट से बताएंगे। उन्नीस सौ उन्नीस जितने भी लोग कह रहे हैं दोस्तों यहाँ पे, सुमेध, एस, देश, देवाश्मिता, अभिषेक, कुरेंद्र, बहुत बढ़िया, विजय। यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उन्नीस सौ उन्नीस में दोस्तों आपको पता है यहाँ पे लोग कलेक्ट हुए थे, ठीक है, कलेक्ट हुए थे। क्यों हुए थे? एक तो बैसाखी के त्योहार के लिए दोस्तों, बैसाखी का त्योहार मनाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों उस समय कौन जनरल, जो कर्नल जनरल डायर था, वो दोस्तों पचास आदमियों, कितने आदमियों को, पचास आदमियों को लेकर गया और वहां पे दोस्तों गोलीबारी की परमिशन दे दी, जहां पर मोर देन फोर्टीन हंड्रेड पीपल दोस्तों डाइड, ठीक है। उसमें बूढ़े, बच्चे, नौजवान, महिलाएं, जिन्होंने दोस्तों जो बिल्कुल बेकसूर थे वो भी यहाँ पर मारे गए थे, जिसकी वजह से लोगों में दोस्तों यहाँ पे गुस्सा बढ़ गया था। और उन्नीस सौ उन्नीस के इस दोस्तों इस कांड के बाद यहाँ पे दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने अपना दोस्तों एक टाइटल दे दिया जो ब्रिटिश ने दिया था इनको, कौन सा दोस्तों? नाइटहुड का। कौन सा दोस्तों? नाइटहुड का टाइटल। सिमिलरली दोस्तों गांधी जी भी बहुत यहाँ पे गुस्सा हुए और उन्होंने भी दोस्तों अपना टाइटल वापस कर दिया था केसरे हिंद। ये दोस्तों आज इस बार आपके एग्जाम में पूछा गया था 2022 में, ठीक है, कि केसरे हिंद का दोस्तों 1919 में किसने खिताब वापस किया, तो दोस्तों गांधी जी ने कर दिया था, ये याद रखिएगा। और इसी के बाद दोस्तों जलियांवाला बाग के बाद दोस्तों आपको पता है यही 1919 में रौलत एक्ट भी था। क्या दोस्तों? रौलत एक्ट। और रौलत एक्ट दोस्तों ऐसा बहुत गंदा एक्ट था, इसकी वजह से दोस्तों हमें 1920 में स्टार्ट करना पड़ा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़े, वेरी गुड रेखा, ममता, विजय, मधुस्मिता। अगले क्वेश्चन, हाँ खिलाफत मूवमेंट भी आया था बिल्कुल, यहाँ पे 1919 में खिलाफत मूवमेंट भी आया था, ठीक है। अगर मैं और बात करूं दोस्तों तो इसमें मॉन्टेग चेम्सफोर्ड भी आया था। क्या आया था दोस्तों? मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी आया था, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। अगला सवाल, लेकिन उससे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहते हैं जिससे आपको कोई भी डाउट ना रहे, आप याद कर सको बाद में भी, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, doctor Zakir Hussain the third president of India was awarded the dash in 1963। Bharat के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन को उन्नीस में डैश से सम्मानित किया गया था, भारत रत्न से, पद्मश्री से, पद्म भूषण से और पद्म विभूषण से। जल्दी से बताइए दोस्तों किससे सम्मानित किए गए थे ये? यहाँ पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा? भारत रत्न, भारत रत्न, तो दोस्तों जितने लोग भारत रत्न कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा भारत रत्न। भारत रत्न दोस्तों हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है दोस्तों, भारत का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है दोस्तों, ये याद रखिएगा। अब दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है कि इसकी दोस्तों एस्टेब्लिशमेंट कब किया गया या फिर स्टार्ट कब से किया गया, तो 1954 से किया गया था। और उन्नीस सौ चौवन में ही दोस्तों तीन लोगों को दिया गया था। कौन कौन थे दोस्तों? एक तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे, ठीक है, कौन थे दोस्तों? सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। दूसरे कौन थे दोस्तों? सी राजा गोपालचारी। कौन दोस्तों? सी राजा गोपालचारी थे। तीसरे कौन थे दोस्तों? यहाँ पे, यहाँ पे सीवी रमन थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। और दोस्तों यहाँ पे उन्नीस सौ तिरसठ में किसको दिया गया था? ये, ये दिया गया था जाकिर हुसैन जी को दिया गया था, ये याद रखिएगा दोस्तों। हाईएस्ट तो ये है, फिर इसके बाद दोस्तों कौन सा आता है सबसे ऊपर? फिर आता है पद्म विभूषण। क्या आता है दोस्तों? पद्म विभूषण आता है। फिर क्या आता है दोस्तों? पद्म भूषण। क्या दोस्तों? पद्म भूषण आता है। फिर उसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर पे आता है पद्मश्री आता है। और दोस्तों ये हर साल 26 जनवरी को दिए जाते हैं। कब दोस्तों? 26 जनवरी को। 2021 में दोस्तों कितने लोगों को पद्मा दिए गए? 119 लोगों को। और 2022 में दोस्तों 128 लोगों को दिए गए। ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया रेखा, ममुनी, प्रियंका, समीर। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों। यहाँ पे जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे? शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, the dash commission was set up to investigate the Jallianwala Bagh massacre. दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए डैश आयोग की गठन की गई थी। Hunter commission, Butler commission, Sadler और कैंपबेल। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सी कमीशन यहाँ पे आ, की गई थी। यहाँ पे कह रहे सर हंटर कमीशन थी, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों?
ठीक है दोस्तों, जितने लोग हंटर हंटर कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा हंटर कमीशन। ठीक है, अगला सवाल दोस्तों, dash is known as universal solvent. दोस्तों डैश को सार्वभौमिक या सार्वभौमिक यहां पे विलायक के रूप में जाना जाता है। केरोसिन, अल्कोहल, एसीटोन और वाटर। जल्दी से बताइए दोस्तों किसको कहते हैं हम, सार्वभौमिक विलायक किसे कहा जाता है जो सब में घुल जाए। यहां पे आ रहा है सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? चल दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर फोर फोर कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा दोस्तों, option number four, H two O मतलब वाटर। क्या दोस्तों, एच टू ओ मतलब वाटर, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अच्छा दोस्तों, alcohol C two five C two C two H five O H हो क्या दोस्तों, जल्दी से बताइए, जल्दी बताइए सी टू एच फाइव है या फिर क्या है? हाँ जी, C two H five O H कह रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों याद रखिए अल्कोहल सी टू एच फाइव, ठीक है, इथेनॉल जिसे हम कहते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which gas in its solid state is known as dry ice. दोस्तों कौन सी गैस इसकी ठोस अवस्था में शुष्क या फिर बर्फ के रूप में जानी जाती है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन। जल्दी से बताइए दोस्तों यहां पर किसको हम शुष्क गैस कहते हैं? अगर कोई गैस जो सॉलिड में हो जाए उसको हम शुष्क गैस या फिर हम इसको ड्राई आइस कहते हैं। लीजिए carbon, carbon dioxide, carbon dioxide, बहुत बढ़िया दोस्तों। अगर दोस्तों हमारे एटमॉस्फेयर की बात की जाए, हमारे एटमॉस्फेयर में दोस्तों सबसे ज्यादा कौन सी गैस है? नाइट्रोजन गैस है सर। ठीक है, कितना है दोस्तों? नाइट्रोजन 78% है सर। ठीक है, दूसरे नंबर पे कौन सा है दोस्तों हमारे एनवायरनमेंट में? ऑक्सीजन है, कितना है सर? 21% है। टोटल दोनों मिला के कितने हो गए? 99%, बाकी बचे 1%। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा स्पेस में, स्पेस में सबसे ज्यादा कौन सी गैस है दोस्तों, तो आप याद रखिएगा हाइड्रोजन गैस है सर। ठीक है, हाइड्रोजन है, बहुत बढ़िया। अगर आपसे पूछेगा लिथोस्फीयर में सबसे ज्यादा कौन सी गैस है, लिथोस्फीयर में, तो दोस्तों ऑक्सीजन। क्या दोस्तों? ऑक्सीजन, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया ममता, विजय, क्रिया, ध्रुव, हरिकेश, समीर, बहुत बढ़िया, वेरी गुड खालिद। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, the first women chief justice of high court in India was. दोस्तों भारत में उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश डैश थी। फातिमा बीबी, लीला सेठ, रूमा पाल, इंदु मल्होत्रा। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन थी, फटाफट से सभी लोग यहां पर बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए ओके ऑप्शन नंबर बी। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग option number B B B कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? Option number B, Leela Seth, जिनको दोस्तों कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में किया गया था। कौन से दोस्तों? हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट पे। ठीक है, फातिमा बीवी दोस्तों क्या थी ये? First CJI, first female CJI. ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पूछा जाता है हाई कोर्ट जो है वो कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है, तो अनुच्छेद 214 के अंतर्गत आता है। कितने हाई कोर्ट है भारत में? 25 हाई कोर्ट है। पहला हाई कोर्ट कौन सा था दोस्तों? कोलकाता हाई कोर्ट था। ठीक है, लास्ट दोस्तों या फिर हम कहें लेटेस्ट, वो कौन सा है दोस्तों? आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट है। ये आपको याद रखना है। चलें आगे।
बहुत बढ़िया सदाब, मनीष, शिखा, मधुस्मिता, विजय, वेरी गुड, बहुत बढ़िया अंजनी। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, olfactory indicator shows change in, दोस्तों यहाँ पे घ्राण संबंधी संकेतक किसमें परिवर्तन दर्शाता है? फिजिकल स्टेट में, स्मेल में, केमिकल स्टेट में और यहाँ पे कलर पे। दोस्तों जल्दी से बताइए ऑल फैक्ट्री कहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, सभी लोग बताएंगे। ठीक है, यहाँ पे कह रहे सर स्मेल, स्मेल तो बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं बिल्कुल दोस्तों। ये दोस्तों नोज में ऑल फैक्ट्री, जिससे आपको पता चलता है कि भाई किस तरह की स्मेल आ रही है, उससे आप स्मेल पता कर सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, Mohandas Karamchand Gandhi was awarded the Kaisar Hind award in 1915 by dash in pension for his contribution to the abundance service, sorry ambulance services in South Africa. दोस्तों मोहन, यहाँ पे मोहनदास करमचंद गांधी जी को 1915 में दक्षिणी अफ्रीका में दोस्तों एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए यहाँ पे पेशुहट के द्वारा केसरे हिंद पुरस्कार सम्मानित किया गया था। लॉर्ड डलहौजी, हार्डिंगे, रिपन और करजन। जल्दी से बताइए, करजन, करजन कह रहे हैं कुछ लोग, हार्डिंगे कह रहे हैं दोस्तों। करेक्ट आंसर यहाँ पे होंगे हार्डिंगे। आपको पता है दोस्तों 1911 के समय में हार्डिंगे थे जब दोस्तों बंगाल विभाजन को कैंसिल कर दिया गया था। उसी वर्ष में दोस्तों कौन आया था? जॉर्ज पंचम भी आया था भारत। उसी साल दोस्तों दिल्ली दरबार लगी थी। क्या लगी थी दोस्तों? दिल्ली दरबार लगी थी। उसी वर्ष में दोस्तों जो हमारा नेशनल एंथम है पहली बार गाया गया। क्या दोस्तों नेशनल एंथम है वो पहली बार गाया गया था, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, और 1911 में ही दोस्तों डिसाइड किया गया था कि दिल्ली को कैपिटल घोषित कर दी जाएगी। किसके समय दोस्तों? लॉर्ड हार्डिंगे के समय में। ठीक है, भारत दोस्तों कब आए थे मोहनदास जी? तो दोस्तों ये आए थे 9 जनवरी 1915 में आए थे। ठीक है, और दोस्तों इसी दिन को 9 जनवरी को ही हर साल हम लोग क्या मनाते हैं? एनआरआई डे, और इसी को हम यस अभी आए गए सभी चीज सही है दोस्तों। I guess थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल इशू आ गया था, पर कोई बात नहीं दोस्तों, शुरू करेंगे फिर इसको। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हो जाइए तैयार फिर से एक बार, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए। मतलब थोड़ी सी प्रॉब्लम क्या हुई, बच्चे तो मतलब ऐसे दोस्तों जितने भी मित्र हैं ना मतलब हड़बड़ा से जाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, थोड़ा पेशेंस रखिए, कोई दिक्कत नहीं। कई बार समटाइम्स ऐसा होता है कि हमारे हाथ में कुछ चीज़ नहीं होती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल लाइट कट, फिर फॉर एग्जाम्पल नेट इशू, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो नहीं होती, जो होती हैं उसको हम ट्राई करते हैं कि ना हो गलतियां, पर कोई नहीं, हम यहां पर तैयारी करेंगे और सिलेक्शन लेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे दोस्तों, यहां पर हम कंटिन्यू करेंगे। यहां पे दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया, name the theatre and film actor who apart from training contestant for the Miss India pageant had also hosted a popular quiz show in the 1970s।
दोस्तों यहाँ पर उस थिएटर और फिल्म अभिनेता का नाम बताइए जिन्होंने मिस इंडिया पेजेंट के लिए यहाँ पे प्रशिक्षण प्रतियोगिता के अलावा 1970 में दशक में एक लोकप्रिय क्विज शो भी मेजबानी की थी। सबीरा मर्चेंट, पद्मा लक्ष्मी, तबस्सुम या फिर दोस्तों यहाँ पे सिमी गरवाल। जल्दी से बताइए। तो सबीरा सबीरा कह रहे तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होगा सबीरा। क्या बात है दोस्तों, बहुत बढ़िया। बढ़ेंगे अगले सवाल पे, लेकिन उससे पहले सभी लोग फटाफट से शेयर और लाइक करेंगे। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। दोस्तों ये तो चलिए इसको लिफ्ट करते हैं। हाँ जी, the firing order issued by an gathering of people in Baisakhi day 1919 became a turning point of India's freedom struggle. ठीक है दोस्तों, बैसाखी दिवस 1919 में लोगों की भीड़ पर डैश द्वारा जारी दोस्तों गोली चलाने का आदेश भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक महत्वपूर्ण मोड़ बन गया। Lord Wellesley, general Dyer, Lord Cornwallis और वॉरेन हास्टिंग। तो यहाँ पे डायर डायर डायर, तो दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर हमारे लिए दोस्तों ये तो बिल्कुल काला दिन है। क्यों दोस्तों? आप सोच सकते हो दोस्तों, जो यहाँ पे बेकसूर है उसको कोई कैसे मार सकता है, कोई कैसे परमिशन दे सकता है इतने लोगों को मारने का। तो दोस्तों यहाँ पे जनरल डायर ने बहुत गलत काम किया था, ठीक है। हालांकि दोस्तों बाद में दोस्तों कहते हैं ना, ऊपर वाला सब देखता है तो सब देखता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए, हु डिस्कवर्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। दोस्तों विद्युत चुंबकी की दोस्तों खोज किसने की थी, यहां पर पूछा गया है। माइकल फैराडे, हंस क्रिश्चियन ऑस्टेड या फिर जेम्स क्लर्क या फिर एंड्रे एम्पियर। जल्दी से बताइए। हाँ, 13 अप्रैल 1919, बहुत बढ़िया। यहाँ पे बताएंगे सभी लोग करेक्ट आंसर क्या है दोस्तों। फटाफट से ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, क्या ए ऑप्शन करेक्ट है या फिर नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। जितने लोग दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर ममुनी का है, ठीक है, ममुनी का करेक्ट आंसर है। और किसका है? हाँ जी, अभिषेक का है, अभी नहीं अंजनी का है, वेरी गुड दोस्तों। हैंस क्रिश्चियन ऑस्टेड दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर होंगे, जिन्होंने दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के बीच में दोनों का रिलेशंस बताए थे भैया, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। और कब बताए थे दोस्तों? 1820 के समय में, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की बात हो रही है। माइकल फैराडे के जी का नाम मैग्नेटिज्म में आता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, which of the following gland is the master gland of the human body. दोस्तों निम्नलिखित ग्रंथियों में से किसे मानव शरीर की मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? थायराइड, लीवर, पिट्यूटरी और एड्रेनल। जल्दी से बताइए, सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, ओके। चलिए दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिए थायराइड दोस्तों थायरोक्सिन ग्लैंड को प्रोड्यूस कर, सॉरी थायरोक्सिन को प्रोड्यूस करती है किसको? थायरोक्सिन को। लीवर दोस्तों लार्जेस्ट ग्लैंड है, सबसे बड़ी ग्रंथि है मानव शरीर की, और दोस्तों ये प्रोड्यूस क्या करती है? बाइल जूस प्रोड्यूस करती है, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड को दोस्तों मास्टर ग्लैंड कहते हैं। एड्रेनल ग्लैंड को दोस्तों इमरजेंसी ग्लैंड कहते हैं। क्या कहते हैं? इमरजेंसी ग्लैंड कहते हैं, या फिर इसको दोस्तों फाइट एंड फ्लाइट ग्लैंड, क्या दोस्तों? फाइट एंड फ्लाइट ग्लैंड भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चले अगले सवाल पे। चलिए अगला सवाल दोस्तों, Asian premium is the high price that Asian countries pay to import. दोस्तों एशियाई प्रीमियम वह उच्च मूल्य है जो दोस्तों एशियाई देशों को डैश को आयात करने के लिए भुगतान करना पड़ता है। Machinery, precious metal, mobile phones या फिर क्रूड ऑयल। जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
यहाँ पे सभी लोग फटाफट से बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल। तो दोस्तों क्या बात है, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्रूड ऑयल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्रूड ऑयल यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम लोग एक सौ छियासी लोग लाइव है, लेकिन लाइक सिर्फ एक सौ तीस, फटाफट इसको बराबर कर लेते हैं, है ना। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए। दोस्तों tooth enamel is made up of, दोस्तों यहाँ पे दांत की परत डैश से बनी होती है। किससे बनी होती है दोस्तों? Calcium carbonate, calcium phosphate, calcium sulphate या फिर दोस्तों कैल्शियम सिलिकेट। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? वेरी गुड दोस्तों, जितने लोग बी बी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, कैल्शियम फॉस्फेट। देखिए दोस्तों टूथ एनेमल जो है दोस्तों ये हार्डेस्ट है दोस्तों, hardest part of human body. क्या दोस्तों? Hardest part of human body, ये याद रखेगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। सबसे दोस्तों स्ट्रांग अगर हम बात करें, सबसे कड़ा जो है वो है टूथ इनेमल, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर कई बार आपसे पूछा जाता है टूथपेस्ट में क्या होता है। टूथपेस्ट में भाई क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? चलिए हमारे टूथपेस्ट में तो फ्लो, फ्लोराइड है, क्या दोस्तों फ्लोराइड है, है ना दोस्तों। और दोस्तों दांत को चमकाने के लिए टाइटेनियम है, नमक भी है, कोई बात नहीं, नमक तो होगा ही होगा, ठीक है। चले आगे, हाँ जी यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों यहां पर ये आता है सवाल कि भैया तीथ दांत जो है उसका फॉर्मूला क्या है। तो दोस्तों उसको याद रखिएगा अडल्ट में टू वन टू थ्री होते हैं, क्या दोस्तों टू वन टू थ्री, ठीक है। चार भाग में बांट लीजिए दांत को, एक तरफ का दोस्तों ये फॉर्मूला होता है टू वन टू थ्री। अब चार भाग में कन्वर्ट करने के लिए हमें चार से मल्टीप्लाई करना होगा। अब दोस्तों हमने क्या याद रखा है, आईसीपीएम। सर आईसीपीएम मतलब दोस्तों दो के नीचे आई आ रहा है, इसको कहेंगे इंसीजर, ठीक है, इंसीजर। आई के नीचे सी आ रहा है मतलब कैनाइन, ठीक है। टू के नीचे पी आ रहा है तो प्री मोलर, ठीक है। थ्री के नीचे एम आ रहा है तो मोलर, ठीक है। अब इसको दोस्तों चार से मल्टीप्लाई कर दो, अगर आपसे पूछेंगे कि मोलर कितने हैं तो मोलर यहाँ पे दोस्तों तीन है, देखिए तीन आ रहा है। अब इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो तो बारह मोलर है दोस्तों हमारे टोटल बत्तीस दांत में से बारह मोलर है। और दोस्तों प्री मोलर आठ हो जाएंगे और फिर दोस्तों कैनाइन चार हो जाएंगे और इन यहाँ पे दोस्तों इंसीजर जो होंगे वो आठ हो जाएंगे। अब इसको आप ऐड करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आठ चार बारह, बारह बारह चौबीस, चौबीस और आठ बत्तीस, बत्तीस दांत, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, right dash cease to be fundamental right after the forty fifth amendment bill nineteen seventy eight to the Indian constitution. पैंतालीसवें संशोधन विधेयक उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद भारतीय संविधान में से डैश को एक मौलिक अधिकार नहीं आ, माना गया। एजुकेशन, प्रॉपर्टी, इक्वलिटी या फिर दोस्तों अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन। यहां पे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे अमेंडमेंट बिल लिखा है, ठीक है, उन्नीस और दोस्तों हमारा अमेंडमेंट कौन सा था, एक्ट कौन सा था, तो दोस्तों वो चौवालीसवां एक्ट था, ठीक है, चौवालीसवां संशोधन एक्ट था 1978 में, जहां पे दोस्तों पहले right to property fundamental right थी, मौलिक अधिकार था आपका दोस्तों, ठीक है। राइट टू प्रॉपर्टी कौन से अनुच्छेद में थी, अनुच्छेद 31 में हुआ करती थी। लेकिन दोस्तों जब ये संशोधन हुआ तब इसको दोस्तों फंडामेंटल राइट से क्या बना दिया गया, लीगल राइट, ठीक है, लीगल राइट। अब ये मौलिक अधिकार नहीं रह गया। कौन से अनुच्छेद में पटक दिया गया, 300 ए में पटक दिया गया। किसमें दोस्तों, 308 ए में पटक दिया गया, ठीक है। एजुकेशन तो आपका दोस्तों अभी भी मौलिक अधिकार है, इक्वलिटी भी है, और अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन ये भी दोस्तों यहां पर आपका मौलिक अधिकार है। दोस्तों अगर मैं बात करता हूं फंडामेंटल राइट की, किसकी दोस्तों, फंडामेंटल राइट की, ये कहां से ली गई है, यूएसए से ली गई है। कौन से भाग में है, भाग तीन में है। तीन को क्या कहा जाता है, मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मैग्ना कार्टा कहा जाता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं कौन से अनुच्छेद में, तो अनुच्छेद दोस्तों बारह से छत्तीस या पैंतीस, पैंतीस तक है, ये याद रखिएगा, आपसे पूछ लिया जाता है। दोस्तों पहले फंडामेंटल राइट कितने थे, सात थे, लेकिन दोस्तों अभी आपको मैंने बताया कि एक संशोधन आया चौवालीसवां, उससे दोस्तों हटा दिया गया एक राइट टू प्रॉपर्टी। अब कितने हो गए, छह फंडामेंटल राइट आपके पास हैं, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे की तरफ। बहुत ही बढ़िया समीर, ममता, मधुस्मिता, नेहा, जोकर। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से लाइक और शेयर करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मिक्स क्वेश्चन किए फॉर SSC CPO. और दोस्तों ये डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे। दोस्तों कितने बजे दोस्तों, दोपहर को तीन बजे, मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, ये याद रखिएगा, मंडे टू फ्राइडे आप दोस्तों SSC CPO की प्रिपरेशन यहाँ पे कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी आपको, टेलीग्राम पे। आपको टेलीग्राम पे क्या सर्च करना है, at the rate Gaurav sir testbook. क्या दोस्तों, at the rate Gaurav sir testbook, या फिर दोस्तों वहां पर आप क्या कर सकते हो, स्कैन कर सकते हैं या डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं गौरव मौर्य सर testbook. वहां पर दोस्तों आपको यूट्यूब क्लासेस के सारे आपको अपडेट्स मिल जाते हैं, पीडीएफ आप वहां से कलेक्ट कर सकते हैं क्लास की। आपसे दोस्तों डिस्कशन वगैरह, पोल्स वगैरह, क्विज वगैरह भी यहाँ पर हो जाते हैं ना। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लिंक भी शेयर कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको लिंक शेयर कर देता हूँ लाइव चैट पे, जिससे आपको जुड़ने में कोई भी इशू ना हो और आप वहां से पीडीएफ कलेक्ट कर सको। तो दोस्तों ब्लू कलर के नेम से जा रहा है, आप यहाँ पे, ठीक है, कलेक्ट कर सकते हैं, लीजिए। और दोस्तों सॉरी फॉर द थोड़ा सा स्पैम कर दिया मैंने, ठीक है। अब दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। होमवर्क जो मिले दोस्तों उसको जरूर करिएगा और दोस्तों अपनी तैयारी को जारी रखिएगा। तो मिलेंगे एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तब तक के लिए आपको क्या करना है, अपना ख्याल रखना है, अपनों का ख्याल रखना है और पढ़ाई करते रहना है। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ शाम को पांच बजे से छह बजे, जहां पर हम करेंगे दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल के क्वेश्चन। तब तक के लिए दीजिए विदा। जय हिंद, जय भारत।